नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है शिक्षा न्यूज़ यूट्यूब चैनल पे। फ्रेंड्स, जो मैं आज आपके लिए नोटिफिकेशन लेके आया हूँ वो मैं लेके आया हूँ NCTE various पदों पे जो है रिक्वायरमेंट निकाली गई है और टीचिंग एजुकेशन टीचिंग एजुकेशन में जो है रिक्वायरमेंट निकाली गई है। इसमें जो है बहुत अच्छे पदों पे जो है वैकेंसी है, जैसे टीचिंग के अलावा लोअर डिवीज़न क्लर्क हो गया, एलडीसी हो गया, डाटा एंट्री ऑपरेटर हो गया, स्टेनोग्राफर हो गया। तो इसमें जो है आपको ट्वेल्थ वाले बच्चों के लिए भी है, ग्रेजुएशन वाले बच्चों के लिए भी है, पोस्ट ग्रेजुएशन वाले बच्चों के भी है। और मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको पूरा प्रोसेस बताऊंगा, आपको फॉर्म कब से लेके कब तक भरना है, लास्ट डेट क्या रखी गई है और इसकी फ़ीस क्या रखी गई है और एग्ज़ाम डेट और एडमिट कार्ड कब तक आने की जो है चांस है। बच्चा, अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लें, क्योंकि इस चैनल पे आपको latest notification, results, admit card की जानकारी जो है आपको सबसे पहले मिलती है। ठीक है फ्रेंड, चलिए फिर फ्रेंड्स स्टार्ट कर लेते हैं फिर वीडियो। फ्रेंड्स, जो मैं आज आपको नोटिफिकेशन लेके आया हूँ, मैं लेके आया हूँ NCTE various post 2020 apply online. मतलब इसका जो फॉर्म है अप्लाई होना शुरू हो गया है और इसका जो फॉर्म है 20 तारीख को इनकी जो है अपडेट आ गई थी, 20 तारीख को अपडेट आ गई थी। ये जो मैं आपको वैकेंसी बता रहा हूँ, नेशनल टीचिंग एजुकेशन NCTE के वेरियस पदों पे भर्ती है और 2020 की बहुत ही अच्छी रिक्वायरमेंट है। इसका फॉर्म जो है 22 तारीख से 22/8/2020 यानी 22 अगस्त से भरना स्टार्ट हो गया है और आपको पूरा पूरा एक महीना दिया जाएगा। आपकी लास्ट डेट जो रखी गई है उन्नीस नौ उन्नीस सितंबर 2020, 19 सितंबर 2020 तक आप इसका फॉर्म भर सकते हैं और 19 सितंबर तक ही आप इसकी पेमेंट कर सकते हैं। फीस की बात करते हैं कि इसकी इसमें जो है पोस्ट मैं बता देता हूँ, पोस्ट जो है अलग-अलग पोस्ट हैं, फिर मैं आपको जो है फीस के बारे में बताता हूँ। जैसे अगर आपको एक असिस्टेंट की पोस्ट मिलेगी, एक स्टेनोग्राफर सी, ग्रेड सी होता है ना, हाँ, एक है D, stenographer C and stenographer D, एक पोस्ट मिलेगी आपको डाटा एंट्री ऑपरेटर की, एक पोस्ट मिलेगी आपको एलडीसी की, जिसे बोलता है लोअर डिवीजन क्लर्क। और इस जो ये सारी जो पोस्ट बताई है इनकी जो अलग-अलग वो है पोस्ट के हिसाब से जो है फीस भी रखी गई है। सबसे पहले बात करते हैं असिस्टेंट और स्टेनोग्राफर सी पोस्ट की। जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस वाले बच्चों से बारह सौ पचास रुपये लिए जा रहे हैं, वन थाउजेंड टू हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ लिए जा रहे हैं। अगर आप एससी, एसटी, पीएच वाली कैटेगरी में आते हो तो आपसे कोई पैसा नहीं लिया जा रहा है, आपकी फ़ीस जो है वो फ्री है।
और अगर आप फीमेल हो, फीमेल जो भी बहनें जो हैं ये मेरी वीडियो देख रही हैं तो उनके लिए जो है बिल्कुल फ्री है, चाहे वो जनरल में हो, यूआर में हो, ओबीसी में हो, किसी भी कैटेगरी में आते हो तो उनको जो है कोई भी पैसा नहीं देना, मतलब उनके लिए जो है फ्री फ्री है, मतलब उनके लिए जहाँ तक इनके नोटिफिकेशन में अभी तक लिखा गया है। और अदर पोस्ट की बात करें, यानी यानी अदर पोस्ट्स में कौन कौन सी आ जाती है, अदर पोस्ट में एलडीसी आ जाती है और लोअर एलडीसी के बाद स्टेनोग्राफर डी डी वाली आ जाती है। तो उसकी अगर मैं बात करूं आपसे तो एक हज़ार रुपये लिए जा रहे हैं सिर्फ जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस वाले बच्चों से। और इसमें भी सेम कहानी वही है जो ऊपर वाले मैंने आपको बताया है, एससी एसटी पीएच से तो कोई पैसा नहीं लिया जा रहा। अगर आप फीमेल हैं, किसी भी कैटेगरी में हो, चाहे जनरल में ही क्यों ना हो, ओबीसी में, ईडब्ल्यूएस में, एससी में, एसटी में, तो आपको जो है कोई भी पैसा नहीं देना है। फीस किसको देनी है? मेल कैंडिडेट को, जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस वाले बच्चों से। ऊपर वाले जो पोस्ट बताई है उसके लिए 1250 और नीचे वाली जो बताई है एक हज़ार रुपये। पेमेंट जो आप करोगे डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड और एसबीआई ई चालान के थ्रू भी जो है आप पेमेंट कर सकते हैं। उन्नीस नौ उन्नीस सितंबर 2020 तक आप इसका फॉर्म भर सकते हैं। अब मैं आपको बता देता हूँ, इसमें अलग अलग रख रखी है इन्होंने, जो इसकी एज लिमिट अलग अलग रख रखी है। असिस्टेंट की बात करें तो 20 से 27 साल, एस सी एस टी को 5 साल, तीन तीन साल जो है ओबीसी वाले बच्चों को रिलैक्सेशन दिया जाएगा। डाटा एंट्री की जो पोस्ट है 18 से 25 ईयर तक आपको 18 से 25, और इसमें भी सेम वही एस सी एस टी 5 साल और 3 साल ओबीसी वाले बच्चों को छूट दी जाएगी। आगे बात कर रहे हैं अदर पोस्ट। अदर पोस्ट में आ जाता है 18 से 27, 18 से 27 साल जो है आपकी वो एज होएगी 18 से 27। और एज रिलैक्सेशन जो इन्होंने बोला है वो जो गवर्नमेंट रूल पे दिया जाता है वो दिया जाएगा। 18 पोस्ट आपको इसमें मिलेगी। 18 पोस्ट होती है, काफ़ी पोस्ट होती है, काफ़ी बच्चे बोलेंगे इसमें कम पोस्ट है, लेकिन आपको तो एक ही पोस्ट चाहिए। और जिसमें मैंने आपको अपनी सारी वीडियो में बताया है, जिसमें कम पोस्ट होती है बच्चा जो है उसमें कम भरते हैं और उसमें जो चांसेस होते हैं उसमें आपके सिलेक्शन के सबसे ज़्यादा चांसेस इसी में ही होते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो मैं बता देता हूँ डिटेल वाइज कि आपको क्या-क्या क्वालिफिकेशन रखी गई है और क्या-क्या क्वालिफिकेशन नहीं रखी गई है। सबसे पहले बात करते हैं असिस्टेंट के लिए, जिसमें आपको 3 पोस्ट देखने को मिलेगी। बैचलर ऑफ डिग्री, बहुत ध्यान से सुनना बच्चा, मैं आपको स्टार्टिंग से बता रहा हूँ अभी कि आपकी पोस्ट और क्वालिफिकेशन में बच्चों को डाउट होता है, मैं वो शुरू से बता रहा हूँ, बहुत ध्यान से सुनना। सबसे पहले बात करते हैं असिस्टेंट की, आपको 3 पोस्ट देखने को मिलेगी यहाँ पे। और जो आपको क्वालिफिकेशन चाहिए बैचलर ऑफ डिग्री, चाहे आपने बीए करा हो, बीकॉम करा हो, बीएससी करी हो, बीटेक किया हो, मतलब कोई भी ग्रेजुएशन डिग्री करी हो तो आप इसका फॉर्म भर सकते हैं। अगली बात करते हैं स्टेनोग्राफर सी।
तीन पोस्ट इसमें ही देखने को मिलेगी। नाम से ही पता चल रहा है स्टेनोग्राफर, तो जाहिर सी बात है कि इसमें आपको स्टेनोग्राफर चाहिए ही चाहिए। इसमें बात करें तो आपकी टेन प्लस टू बारहवीं पास होनी चाहिए आपकी किसी भी बोर्ड से, मध्य प्रदेश बोर्ड हो, भारत में कोई से भी बोर्ड से पास होने चाहिए आप। इंग्लिश और हिंदी शॉर्ट एंड, या तो हिंदी में या इंग्लिश में आपकी जो है हंड्रेड पर मिनट जो है टाइपिंग होनी चाहिए। और कंप्यूटर का ज्ञान और डाटा एंट्री वर्क प्रोसेस, मतलब कंप्यूटर का ज्ञान आपको आना चाहिए। अगली बात करते हैं स्टेनोग्राफर डी, एक सी की बताई, अब मैं बताता हूँ डी की। डी में बात करें तो आपको छः पोस्ट देखने को मिलेगी और इसमें भी आपको बारहवीं पास चाहिए, बारहवीं पास चाहिए। और इसमें इन्होंने लिख रखा है डिक्टेशन दस मिनट, इसमें भी वही होगा अस्सी, एट्टी पर मिनट, ए, हाँ एट्टी, एट्टी जो है आपकी जो है पर मिनट होनी चाहिए टाइपिंग। बाकी जो है आप इसका नोटिफिकेशन एक बार देख लेना। और टाइपिंग स्पीड जो है आपकी इसमें इंग्लिश फिफ्टी और हिंदी सिक्सटी फाइव ऐसी कुछ दे रखा है। बाकी आप इसका ना नोटिफिकेशन दे, देख लेना, क्योंकि इसमें भी मेरे को अभी थोड़ा सा डाउट हो रहा है डी वाले में। बाकी क्लियर मैंने बता दिया आपकी एट्टी पर मिनट जो है आपकी टाइपिंग होनी चाहिए। अब बात करते हैं data entry operator. Data entry operator एक पोस्ट होगी इसमें आपकी, ट्वेल्थ पास इसमें भी चाहिए, twelfth pass. Data entry operator में जैसे कि मैंने आपको अभी बताया एक पोस्ट मिलेगी इसमें आपको, ट्वेल्थ पास इसमें होना चाहिए। जो मैंने आपको आ, बस जो मैंने असिस्टेंट की बताई है उसमें ही ग्रेजुएशन चाहिए, बाकी की जो दोनों दोनों पोस्ट है यानी तीनों पोस्ट में, बाकी की जो नीचे की पोस्ट है उसमें आपको ट्वेल्थ ही चाहिए। जैसे डाटा एंट्री ऑपरेटर में आपको ट्वेल्थ चाहिए। और लास्ट पोस्ट की बात करें तो लोअर डिवीज़न क्लर्क, बहुत ही अच्छी वैकेंसी, मैं तो कह रहा हूँ अगर सब में से best vacancy lower division LDC जिसे कहते हैं, बहुत ही अच्छी वैकेंसी होती है। पांच वैकेंसी आपको देखने को मिलेगी इसमें। ट्वेल्थ पास चाहिए होगा और सिर्फ इसमें जो है टाइपिंग स्पीड चाहिए। अगर आप हिंदी में करना चाहते हो तो आपको तीस वर्ड पे, तीस मतलब तीस होनी चाहिए, तीस वर्ड पर मिनट। अगर आप इंग्लिश में करते हो तो थर्टी फाइव होनी चाहिए। बहुत ही अच्छे स्तर पे जो है इसकी वैकेंसी निकाली गई है एलडीसी की और बहुत ही अच्छी है। नेशनल टीचिंग एजुकेशन में जो है रिक्वायरमेंट है, बीस तारीख से आप इसका फॉर्म स्टार्ट हो गया है, वो उन्नीस नौ दो हज़ार बीस तक आप इसका फॉर्म भर सकते हैं। और इसका मैं आपको प्रोसेस भी बता देता हूँ, अप्लाई आप कैसे करोगे कैसे नहीं करोगे, इसका मैं आपको अभी बता देता हूँ फ्रेंड्स, ठीक है। तो ये सब कुछ चीज़ पता चल गया होगा, मैंने इसका सारा प्रोसेस बता दिया है बच्चा। अगर आपको अभी तक कुछ नहीं समझ में आया तो आप एक बार स्टार्टिंग से लास्ट तक वीडियो देख लेना, आपको सारा पता चल जाएगा। अभी मैं बताता हूँ कि आपको अप्लाई ऑनलाइन कैसे करना है। सबसे पहले जो है आपके अपने लैपटॉप पे गूगल क्रोम खोल लेना या मोबाइल पे भी खोल लेना, बट आप लैपटॉप या पीसी से ही फॉर्म अप्लाई करना, ठीक है। तो मैं आपको इसका प्रोसेस बता सकता हूँ। NCTE Various Post Recruitment 2020, ये आपको ये डालना है, ये वाला जो मैंने आपको बताया गूगल क्रोम पे डाल लेना है, या सरकारी रिजल्ट्स डॉट कॉम खोलोगे तो वहाँ, वहाँ से भी आ जाएगा।
जैसे ही आप डालोगे उसके बाद जो है आपको लास्ट में आ जाना है। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे जो है आपको लास्ट में आ जाना है और यहाँ पे जो है आपको दो चीज़ दिखेगी, एक तो लिखेगा रजिस्ट्रेशन, एक दिखेगा लॉगिन। पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा, उसके बाद जो है आपको लॉगिन करना पड़ेगा। अगर आपको आपने रजिस्ट्रेशन कर लिया है तो उसके बाद जो है आपको लॉगिन करना पड़ेगा। तो आपको जो है ऐसा इंटरफेस हो जाएगा, शो हो जाएगा, मतलब ऐसा शो हो जाएगा। यहाँ पे देख लें नेशनल काउंसलिंग टीचिंग एजुकेशन के ऐसी है। और यहाँ पे जैसे ये देख लीजिए, ये आपकी जो है पर्सनल डिटेल हो जाएगी। यहाँ पे जो है आपको पोस्ट हो जाएगा, यहाँ पे आपको कोड हो जाएगा। नीचे जब जाओगे आपका कैंडिडेट कैंडिडेट नेम हो जाएगा। यहाँ पे यहाँ पे आपको मोबाइल नंबर डालना है अपना, और यहाँ पे एक और बार मोबाइल नंबर डालना है। यहाँ पे confirm mobile number, email sorry email ID डालनी है। उसके बाद एक और बार ईमेल आईडी डालने के बाद जो है आपको ये कैप्चर डालने के बाद जो है कंफर्म कर देना है। उसके बाद जो है आपका लॉगिन हो जाएगा और आपकी रजिस्टर मेल आईडी और मोबाइल नंबर पे जो है इनका पासवर्ड और ईमेल के ज़रिए जो है बता दिया जाएगा कि आपका क्या पासवर्ड है। उसके बाद जो है आपको सीधा यहाँ से लॉगिन कर लेना है। ये आपको लॉगिन का दिख रहा हो, स्टार्ट कर देना। तो दो, पहले आप लॉगिन जो आपके उस पर फ़ोन पे इसका आ जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, अगर कोई भी इसकी रिगार्डिंग आपका डाउट होता है, कोई भी इंक्वायरी होती है, तो आप जो है मेरे को कमेंट सेक्शन पे बता देना, मैं जो है आपका जो है रिप्लाई ज़रूर से ज़रूर करूँगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये सारा प्रोसेस है, पूरा ये प्रोसेस है जो मैंने आपको बता दिया है। ठीक है फ्रेंड्स, कुछ भी डाउट आता है, कुछ नहीं समझ में आता है तो आप जो है मेरे को कमेंट सेक्शन पे बता देना। ठीक है, और जो अभी तक साथी नहीं जुड़ पाए हैं तो वो जो है इस वीडियो को जो है जुड़ जुड़ जाइए इस वीडियो के साथ, क्योंकि मैंने जो है इसमें बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो बना के आपको दी है। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए फ्रेंड फिर मिलते हैं और वीडियो के साथ। आपका बहुत बहुत धन्यवाद फ्रेंड्स।